तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं देखिए दो कंपनीज के बारे में, और ये जो कंपनी है जिस ग्रुप को बिलोंग करती है अपने आप में दोस्तों एक काफ़ी नामी ग्रुप है, काफ़ी रिनाउंड नेम है मार्केट का। और इसकी जो दो कंपनी है दोस्तों अभी हमको काफ़ी गिरावट पे देखने को मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, ऊपरी स्तरों से 35% से ज़्यादा ये दोनों स्टॉक गिर चुके हैं, लेकिन ये जो गिरावट है कहीं ना कहीं दोस्तों मुझे लगता है एक लॉन्ग टर्म multibagger अपॉर्चुनिटी है इन Stocks में निवेश करने के लिए। अब उसके पीछे के रीजंस आपको बताऊंगा और वैल्यूएशन वाइज क्यों अट्रैक्टिव नजर आ रही है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा, काफी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलने वाली है और काफी कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है। तो कौन सा ये कंपनी है, कौन सा ये ग्रुप को बिलोंग करती है, तो यहाँ पर दोस्तों हम बात कर रहे हैं जुबिलेंट ग्रुप यानी कि भारतीय ग्रुप की, और अपने आप में दोस्तों काफी जबरदस्त ग्रुप है जिसके बारे में हम कई बार चर्चा कर चुके हैं। तो पहली कंपनी का नाम है दोस्तों जुबिलेंट फूडवर्क्स, और इसके बारे में तो हम लगातार चर्चा कर ही रहे हैं। ये स्टॉक अगर आप देखें ऊपरी स्तरों से 35% ये स्टॉक करेक्ट हो चुका है, लेकिन मुझे लगता है दोस्तों इस लेवल पे यहाँ पर एक जबरदस्त अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म। अगर आप एक निवेश करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म में जिस लेवल पे ये खड़ा है यहाँ पर अच्छा निवेश किया जा सकता है। हालांकि देखिए स्टॉक का जो ट्रेंड है वो अभी भी आपको डाउन मतलब शॉर्ट टर्म जो है नेगेटिव देखने को मिलेगा, जो शॉर्ट टर्म ट्रेंड है, लेकिन अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो यहाँ पर मेरे ख्याल से स्टॉक में बाइंग की जा सकती है। यहाँ पर काइंड ऑफ थोड़ी बहुत मार्जिन ऑफ सेफ्टी मुझे नजर आ रही है। उसके पीछे के रीजन, उसके पीछे का रीजन है दोस्तों इसका जो प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल है वो दोस्तों आप देखिए यहाँ पर 94 का हो चुका है, और जो इसका मीडियन है मतलब जो इसका, अ, जो मीडियन पीई है यानी कि हिस्टोरिकल जो पीई अगर मैं बात करूं तो वो करीब करीब दोस्तों 80 के आसपास आता है। तो मेरे ख्याल से इस लेवल पे यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी है। वैल्यूएशन वाइज भी देखें तो यहाँ पर मुझे ये अट्रैक्टिव नजर आ रहा है जुबिलेंट फूडवर्क्स इस टाइम पे, क्योंकि नंबर्स भी काफी अच्छे आए थे। हमने देखा यहाँ पर ईयर ऑन ईयर ग्रोथ है, सेल्स स्टोर, अ, जो ग्रोथ है वो भी हमको मतलब यूनिट इकोनॉमिक्स की बात करें तो क्यूएसआर, अ, जब भी हम सेगमेंट की बात करते हैं, इंडस्ट्री की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर सबसे बढ़िया यूनिट इकोनॉमिक्स है जुबिलेंट फूडवर्क्स की। ठीक है, पर स्टोर सेल्स ये कंपनी काफ़ी ज़बरदस्त करती है, साथ ही साथ स्टोर एक्सपेंशन काफ़ी शानदार है और क्यूएसआर सेगमेंट में ओनली प्रॉफिटेबल कंपनी है। डोमिनोज पिज्जा एक अक्रॉस कंट्री एक बहुत जाना पहचाना नाम है। केएफसी की बात करें, पिज्जा हट की बात करें, टेस्ट वाइज भी अगर आप देखें बहुत ही ज़बरदस्त ये कंपनी है, का-, काफ़ी ज़बरदस्त मैनेजमेंट है। ईयर ऑन ईयर यहाँ पर ग्रोथ हमको होती हुई देखने को मिल रही है। एंड साथ ही में एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है दोस्तों, देखिए पॉपॉय, जी हाँ दोस्तों पॉपॉय की बात हम कर चुके हैं, जो कि मेरे ख्याल से गेम चेंजिंग यहाँ पर, अ, इनका एक बैट हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर अभी केएफसी लीडर है चिकन फ्राइड पिज्जा में। ठीक है, सॉरी, अ, चिकन जो, जो फ्राइड चिकन है उसमें केएफसी यहाँ पर लीडर है, लेकिन अब जब पॉपॉय यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों कहीं ना कहीं केएफसी के लिए एक बड़ा यहाँ पर एक झटका हो सकता है, क्योंकि पॉपॉय यूएसए का एक सबसे बड़ा ब्रांड है, क्रॉस कंट्री बहुत बड़ा ब्रांड है और जो उसका टेस्ट है वो भी बताया जाता है काफ़ी अच्छा है। तो केएफसी के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट है।
जुबिलेंट के लिए एक बहुत बड़ा गेम चेंजिंग वो हो सकता है। तो मेरे ख्याल से इस लेवल पे एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है और गजब की यहाँ पर ये कंपनी है। चाहे आप पास्ट उठा के देख लीजिए या फिर फ्यूचर की अगर हम बात करें तो फ्यूचर की जो ग्रोथ विजिबिलिटी है क्लियरली नजर आती है। तो इस लेवल पे ज़रूर यहाँ पर बाइंग इनिशिएट की जा सकती है अगर ये करेक्शन आती है, और तो ये करीब 2700 तक आ सकता है और वहाँ पर भी एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी होगी। तो ये है दोस्तों, देखिए पहली कंपनी भारतीय ग्रुप की जुबिलेंट फूडवर्क्स, काफ़ी शानदार कंपनी है। क्यूएसआर अगर सेक्टर में आपको बैट करना है तो मेरे ख्याल से जुबिलेंट सबसे बेहतर बैट है यहाँ पर। इसके अलावा दूसरी कंपनीज भी हैं, लेकिन अगर प्रॉफिटेबल कंपनी में आप जाना चाहते हैं जिसका मैनेजमेंट अच्छा है, जिसका एक्सपेंशन प्लान्स अच्छे हैं, जो एक तरह से अपने आप मतलब किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, चाहे एग्रीगेटर्स की बात करें ये तब भी डिपेंडेंट नहीं है, इनकी खुद की वेबसाइट है, खुद का इनका फ्लीट है, ठीक है। अब खुद अपनी ऐप्स को ये और डिजिटली सेवी बना रहे हैं, लगातार ऐप डाउनलोड्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जुबिलेंट फूडवर्क्स को यहाँ पर एक दोस्तों गजब की कंपनी बनाती है। अब यहाँ पर दूसरी कंपनी के बारे में बात करते हैं सेम ग्रुप की, तो वो है दोस्तों जुबिलेंट इंग्रेविया। जी हाँ दोस्तों, जुबिलेंट इंग्रेविया भी बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है। इसकी अगर मैं आपको आ, कुछ यहाँ पर एस्पेक्ट बताऊँ तो देखिए ग्लोबली नंबर वन है, लीडरशिप की मैं बात कर रहा हूँ, कंपनी का स्नैपशॉट बात करें, ग्लोबल ग्लोबली नंबर वन है पिरिडीन डेरिवेटिव्स में और अमंग्स्ट टॉप टू ग्लोबली है पिरिडीन बीटा में, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप अगर आप देखें तो कई सारे सेगमेंट में ये जो है लीडरशिप है ग्लोबली। और जो स्पेशलिटी केमिकल, अगर मैं टोटल कस्टमर्स की बात करूँ तो 1400 कस्टमर्स हैं, स्पेशलिटी केमिकल में 420 है, न्यूट्रिशन में 400 से ज़्यादा है, लाइफ साइंसेज में 600 है। और साथ ही साथ यहाँ पर एंट्री बैरियर्स भी है। जी दोस्तों, यहाँ पर एंट्री बैरियर्स हैं, प्रोडक्ट अप्रूवल का एंट्री बैरियर है, केमिस्ट्री जो मल्टी स्टेप केमिस्ट्रीज का एंट्री बैरियर है, साथ ही में यहाँ पर लोवेस्ट कॉस्ट प्रोड्यूसर है, जिसकी वजह से यहाँ पर आप देखेंगे कि लीडरशिप हमको देखने को मिलती है ग्लोबली। और बहुत सारी चीज़ें हैं और इन गजब का केपेक्स इनका आगे आने वाले 2 से 3 से 4 सालों में ऑलरेडी अलाइंड है। और साथ ही में दोस्तों ये जो टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स का यूज़ करते हैं वो भी अपना आप पे बहुत ज़बरदस्त है। और यहाँ पर एक खबर निकल के सामने आई है आज ही की डेट में, आप देख पा रहे हैं, जहाँ पर इन्होंने अपने दोस्तों एक नई फैसिलिटी कमीशन की है डाइकेटीन एंड डाइकेटीन डेरिवेटिव्स की, जहाँ पर करीब करीब ये जो है 7000 टन पर एनम कैपेसिटी जो है प्रोडक्शन कैपेसिटी रहेगी, जहाँ पर ये डिफरेंट प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करने वाले हैं, वेरियस ईस्टर्स यहाँ पर प्रोड्यूस करने वाले हैं। तो अगेन दोस्तों डिमांड काफ़ी ज़बरदस्त है इनके प्रोडक्ट की, मार्केट ग्लोबल लीडर है ये। एंड साथ ही साथ वैल्यूएशन वाइज अब मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है दोस्तों अगर आप देखिए इसका मार्केट कैप, ठीक है, मार्केट कैप है 8400 करोड़ का, लेकिन अगर मैं इसके आपको ट्रेलिंग 12 मंथ्स का सेल्स दिखाऊं तो देखिए दोस्तों 4338 करोड़। तो मतलब अगर मार्केट कैप टू सेल्स अगर आप देखते हो तो दोस्तों यहाँ पर 2 टाइम से भी कम है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त ATTRACTIVE VALUATION है। पी मैं आपको बताऊं तो 17 का पी है, इंडस्ट्री के पी से काफ़ी कम है। और इसके कुछ प्रोडक्ट्स लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स के साथ दोस्तों यहाँ पर जो है आप कह सकते हैं कि मैच करते हैं, मतलब सेम जो है प्रोडक्ट्स ये दोनों मैन्युफैक्चर करते हैं। लेकिन वैल्यूएशन वाइज अगर आप देखें तो Jubilant ingrevia काफ़ी सस्ती यहाँ पर नजर आती है। आप देखिए लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स का करीब 50 के आसपास पी चलता है, लेकिन स्टॉक का Jubilant ingrevia का जो पी है 17.9 के आसपास है, तो वैल्यूएशंस काफ़ी ATTRACTIVE है। मार्केट कैप टू सेल्स देखें आप तो 2 टाइम से भी कम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यानी कि ईवी टू सेल्स की अगर मैं बात करूँ तो वो 2 टाइम से भी यहाँ पर कम है। तो मतलब दोस्तों अपने आप में ये काफ़ी ज़बरदस्त वैल्यूएशंस पे हमको देखने को मिलता है। प्रमोटर्स ने अपने स्टेक बढ़ाए हैं, एफ I S ने अपने स्टेक बढ़ाए हैं, डी I S के पास अभी कम स्टेक है, पब्लिक के पास भी स्टेक है। पब्लिक में अगर आप देखें तो भैया यहाँ पर झुनझुनवाला जी जो है यहाँ पर इन्वेस्टेड है, लेकिन इसका कोई यहाँ पर मैटर नहीं करता। लेकिन एक जस्ट मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि यहाँ पर ये जो है ये बड़े नाम भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, पब्लिक में। तो ये स्टॉक दोस्तों मुझे लगता है ATTRACTIVE VALUATIONS पे है। और एसिटिक एसिड की अगर बात करें तो इनका एक मेजर रॉ मटेरियल है, उसमें भी यहाँ पर इंपोर्ट ड्यूटी अभी रिड्यूस की गई है, जिसका फायदा इसको होता हुआ देखने को मिलेगा। तो ये दो स्टॉक हैं। बात करते हैं टेक्निकल चार्ट पे, तो 37% ये भी करेक्शन आ चुकी है, एक मेजर सपोर्ट पे अपनी स्टॉक ट्रेड कर रहा है। इस लेवल पर अगर ये सस्टेन करता है तो अच्छी बात है, यहाँ से नीचे आता है तो ये और करेक्ट हो सकता है, करीब करीब 450 तक आ सकता है। लेकिन ये जितना नीचे आएगा दोस्तों उतना ATTRACTIVE होता जाएगा। इस लेवल पे भी एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी है, लेकिन नीचे और आता है तो मेरे ख्याल से एक सुपर मार्जिन ऑफ सेफ्टी इसमें हो जाएगी। कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं, कंपनी का मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, प्रोडक्ट portfolio बास्केट काफ़ी अच्छा है, एंड जो केपेक्स है फ्यूचर के वो भी ऑलरेडी अलाइंड है, मतलब जो है आई थिंक 900 से 1100 करोड़ का केपेक्स इनका ऑलरेडी अलाइंड है आगे आने वाले 2 से 3 4 साल, 4 सालों का, वो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। तो ये है दोस्तों दो स्टॉक्स। आई होप ये वीडियो और ये जो अपडेट है इन दोनों स्टॉक्स के रिगार्डिंग आपको पसंद आई होगी। इन्फॉर्मेटिव लगा है वीडियो तो वीडियो को दोस्तों प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपके स्टिल कोई क्वेश्चन डाउट्स है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं, जरूर रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.